हेलो डियर students, मैं आपका होस्ट और आपका दोस्त एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel VSM Academy, the spirit of education. So guys, last lecture में मैंने ऑलरेडी सीक्वेंस एंड series का जो 4.4 एक्सरसाइज है जिसके अंदर मैंने आपको क्या सिखाया, यस बच्चों, Harmonic Progression जिसे हम बोलते हैं एचपी। सो, आज जो मैं आपको स्टार्ट करने वाला हूं अगेन उसी 4.4 के जो रिमेनिंग क्वेश्चन है उसको मैं फिनिश करूंगा, लेकिन उस रिमेनिंग क्वेश्चन को करने के लिए हमारे पास कुछ कॉन्सेप्ट होने चाहिए, राइट। अब वो कॉन्सेप्ट क्या है बोलो आपका, A M, G M and H M. So guys, A M stands for arithmetic mean, G M stands for geometric mean और H M stands for harmonic mean. चलो वन बाय वन मैं आपको ये सारे के सारे फॉर्मुलेज एक्सप्लेन करता हूं किस तरीके से आता है। तो बोलो फर्स्ट वन क्या है, बोलो arithmetic mean. Okay perfect. So students, जो आपका अरिथमेटिक मीन होता है, मान लो कि मेरे पास दो नंबर है, ठीक है, आ, आ, आपके पास जो फर्स्ट नंबर है एक्स और सेकंड नंबर है वाई। ओके, अब उसके बीच का जो अरिथमेटिक मीन है उसको मैं दिखा रहा हूं ए से। So don't be confused. So जब कभी भी आपको बोलेंगे अरिथमेटिक मीन, सो हमेशा आपको अरिथमेटिक मीन दो नंबर्स का निकालने के लिए बात करेंगे। So let the two numbers be x and y and we have to calculate the arithmetic mean of x and y, that is a. So हम किस सीक्वेंस में लिखेंगे बच्चों, एक्स ए वाई के सीक्वेंस में। अब करना क्या है यहाँ पे, अब ध्यान से सुनना, अगर मुझे एक्स ए वाई का सीक्वेंस यूज करके अरिथमेटिक मीन कैलकुलेट करना है तो याद रखना my dear students, ये जो आपका एक्स ए वाई है, this sequence is in AP, ये आपका अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में है। और सबको पता है कि अगर ये अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में है मतलब क्या होगा students, यस, उनके बीच का जो डिफरेंस है वो क्या होगा, सेम होगा। मतलब हम x और a के बीच का डिफरेंस निकालेंगे, फिर y और a के बीच का डिफरेंस निकालेंगे, दोनों का डिफरेंस बोलो क्या आने वाला है, सेम। तो बोलो क्या हो जाएगा, लिखते हैं यहाँ पे since x a y are in AP, okay, arithmetic progression, so हम लोग क्या लिखेंगे बच्चों, a minus x, क्योंकि अगर आपको निकालना है x और a के बीच का डिफरेंस तो बोलो क्या आएगा, yes it is a minus x। और जब आप a और y के बीच का निकालोगे डिफरेंस तो बोलो क्या आएगा students, y minus a, क्योंकि याद है ना next minus previous, that is your common difference. अब ये दोनों कॉमन डिफरेंस है, मतलब इनकी वैल्यू क्या हो जाएगी, सेम। अब हम यहां पे क्या करेंगे, a को एक साथ रखने वाले हैं। सो यहां पे लेफ्ट हैंड साइड में ऑलरेडी a है, राइट हैंड साइड का a आप भेज दो लेफ्ट हैंड साइड में, तो बोलो क्या मिलेगा, प्लस a। यहां पे ऑलरेडी y है, हम x भेज देते हैं, माइनस x जाके प्लस x जाएगा तो plus x plus y. So now we are having a plus a, that is x plus y. So students, in this case a plus a बोलो क्या होगा आपका, 2 times of a, that is what, x plus y. So उस केस में अगर किसी ने भी पूछा a की वैल्यू क्या होगी बच्चों, तो x plus y divided by 2, समझ गए।
Perfect. So if x and y are the two numbers, अगर मुझे उन दोनों नंबर का कैलकुलेट करना है, जी हाँ students, arithmetic mean. So arithmetic mean को हम दिखाएँगे ए से और उसकी वैल्यू हो जाएगी first number plus second number divided by two. जैसे अगर मैं बोलूं कि वन और थ्री है, सो वन थ्री का अरिथमेटिक मीन क्या हो जाएगा? One plus three divide by two. So what is one plus three? Four divide by two, that is equal to two. So one three के बीच में क्या था? टू। तो एक तरह से बच्चों अगर मैं अरिथमेटिक मीन की बात करूँगा, मतलब मिडल वैल्यू की बात कर रहा हूँ, जिसे हम बोलते हैं, अ, मीन या एवरेज। तो डोंट बी कंफ्यूज्ड, वही कॉन्सेप्ट है, ठीक है। सो ये हो गया हमारा अरिथमेटिक मीन। अब जो सेकंड आएगा, नीचे क्वेश्चन है, रुक जाओ यहाँ पे सॉल्व करते हैं हम लोग। अब जो सेकंड आने वाला है उसे हम बोलते हैं जियोमेट्रिक मीन। बोलो क्या बोलेंगे students? Geometric mean. अब यहाँ पे जो ज्योमेट्रिक मीन होता है, मान लो आपके पास दो नंबर है सेम वे से बच्चों, एक्स एंड वाई, और उसके बीच का ज्योमेट्रिक मीन क्या है? जी। सो, अगर मुझे एक्स वाई के बीच का ज्योमेट्रिक मीन निकालना है, दैट इज जी, तो जी क्या होगा आपका? मिडल में होगा, राइट, हमेशा एक्स जी वाई। अब ये एक्स जी वाई तीन नंबर है, तो हमेशा रखना बच्चों ये लोग क्या होंगे हमारे जीपी में होंगे। बोलो क्या होंगे? जीपी में। और कोई भी सीक्वेंस जीपी में कब होता है? जब उसके बीच का रेशियो सेम होता है। तो here we are having three numbers. So now हम लोग क्या करेंगे, दो दो नंबर का लेंगे एक पेयर। सो फर्स्ट पेयर क्या होगा? एक्स जी। सेकेंड पेयर क्या होगा? जी वाई। और दोनों का निकाल देंगे रेशियो। सो एक्स जी का रेशियो निकालेंगे क्या आएगा बच्चों? जी डिवाइड बाय एक्स। बोलोगे sir G divide by X क्यों किया? भाई फॉर्मूला याद है ना, next divide by previous is equal to, जब मैं सेकेंड पेयर लूँगा दैट इज जी वाई का, तो बोलो क्या आएगा मेरे बच्चों? Y divided by G. Now हम लोग क्या करेंगे? क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, तो क्या आएगा? G into G, G square, X into Y, बोलो क्या हो जाएगा आपका? X Y. Confirm. और इसको और सिंप्लीफाई करने जाओगे तो बोलो आपको वैल्यूज क्या मिलने वाली जब आप स्क्वायर रूट लोगे जी की वैल्यू के लिए। सो जी की वैल्यू बोलो क्या हो जाएगी बच्चों? Square root of X Y. Clear? Perfect. तो हमने क्या निकाल दिया? Geometric mean. सो ए क्या था आपका? Arithmetic mean, sorry that is x plus y, if x and y are the two numbers, and G यहां पे क्या आपका? Geometric mean. Confirm? Yes. एक बात और, ये जो आपका एक्स की वैल्यू होगी एंड वाई की वैल्यू होगी, या तो दोनों ग्रेटर देन जीरो होगी या तो दोनों लेस देन जीरो होगी। कोई कभी ऐसा नहीं हो सकता कि हाँ दोनों में से कोई एक प्लस आ जाए कोई एक माइनस, इम्पॉसिबल। ध्यान रखना बच्चों, ज्योमेट्रिक मीन में दोनों नंबर या तो प्लस होगा या तो दोनों नंबर माइनस में, कभी भी अपोजिट साइन नहीं होगा, क्योंकि अगर अपोजिट साइन होता है सो रूट के अंदर क्या होगा? एक्स इंटू वाई, तो रूट के अंदर क्या हो जाएगा? Plus into minus, that is minus. और आप सबको पता है कि रूट के अंदर माइनस नहीं आना चाहिए बच्चों, क्योंकि अगर रूट के अंदर माइनस आ गया मतलब ऐसे नंबर को हम क्या बोलते हैं? यस, अगर आपको याद होगा इलेवेंथ का, सो इलेवेंथ में हमने ऐसे नंबर को क्या बोला था? Imaginary number that is denoted by I. और आई की वैल्यू क्या होती है? Yes, it is root of minus one. So याद रखना my dear students कि हमारे पास जो भी एक्स एंड वाई है उसकी वैल्यू या तो क्या होगी दोनों पॉजिटिव, या तो दोनों क्या होगी निगेटिव। कभी भी याद रखना दोनों का अपोजिट साइन नहीं हो सकता। Clear? So it is all about geometric mean. चलो एक लास्ट करते हैं और थर्ड वाला आने वाला है, जी हां, हार्मोनिक मीन। लेकिन आपको पता है हार्मोनिक, जैसे हम लोग Harmonic Progression के लिए याद है ना एपी लेते थे, वैसे ही ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन के क्या लेंगे हम लोग एपी, सॉरी Harmonic Progression के हार्मोनिक मीन के लिए भी क्या लेंगे एपी। चलो मान लो मेरा हार्मोनिक मीन है एच और मेरे पास दो नंबर है एक्स वाई, तो x comma h comma y, ठीक है, ये क्या है मान लो they are in HP, क्या है बच्चों एचपी। सो यहाँ पे एच मेरा हार्मोनिक मीन है, किस नंबर्स का, एक्स एंड वाई का। देखते हैं फॉर्मूला क्या बनता है। सो जो सीक्वेंस बनेगा एक्स एच वाई, तो ये एक्स एच वाई जो भी सीक्वेंस बनेगा हमेशा क्या बनेगा बच्चों आपका एचपी में। जैसे यहाँ पे सीक्वेंस बना पहला एक्स ए वाई, किसमें बना एपी में, यहाँ पे एक्स जी वाई क्या बना जीपी में, वैसे ही एक्स एच वाई क्या बनेगा एचपी में। आप सबको पता है, क्या पता है students कि आपका एक्स एच वाई अगर ये आपका एचपी में है तो इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, जी हाँ एच, ए पी में, मतलब वन अपॉन एक्स, क्योंकि आपको पता है ना कि कोई भी सीक्वेंस अगर एचपी में है तो उसका रेसिप्रोकल एपी में होता है। Perfect, yes. So one upon and vice versa, अगर कोई एपी में है तो उसका रेसिप्रोकल एचपी में, दोनों एक दूसरे क्या होता है reciprocal. One upon x, one upon h and one upon y are in AP. Perfect बच्चों, यस। अब हमें क्या करना है, आप सबको पता है अगर ये एपी में है तो आप सबको पता है बोलो क्या हो जाएगा, one upon h is equal to, याद है ना अगर मैं बोलूं कि ये नंबर इन दोनों का ए, एपी में आ रहा है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, अगर मुझे निकालना हुआ अरिथमेटिक मीन, क्या निकालना हुआ, जैसे एग्जांपल ये एक्स है और ये वाई है और ये मेरा ए है, सो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी x plus y divide by two, that is what arithmetic mean. Similarly here in case of one upon x, one upon h, one upon y, अगर ये एपी में है तो जो मिडल वैल्यू होगी वो हमेशा क्या होगा आपका, yes students arithmetic mean. That means if I want to calculate the value of one upon h, right, so मुझे क्या करना पड़ेगा, first number plus second number divide by two करना होगा। सो वन अपॉन एच ये मेरा अरिथमेटिक मीन है, that is equal to first number कौन है बच्चों, one upon x, Second number one upon y and whole divide by two. चलो फटाफट करते हैं क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। सो ये वन अपॉन एच हमने यहीं पे रखा students. अब हम क्या करने वाले ऊपर, सो बोलो y plus x divided by ये एक्स वाई नीचे आ जाता, क्या होता है two times of x y. मेरा मेन ऑब्जेक्टिव यहां पे h निकालना, क्योंकि h is what arithmetic mean, sorry harmonic mean. So अब हम लोग क्या लेंगे, इन्वर्टेंडो। सो बच्चों वन अपॉन एच का उल्टा h, then y plus x divide by two x y का उल्टा क्या हो जाएगा, two times of x y divided by y plus x. अब आप y plus x बोलो या x plus y बोलो, दोनों का मीनिंग क्या होता है, सेम। ओके यस, सो ये हो गया हमारा h की वैल्यू। सो फाइनली h की वैल्यू क्या मिली मुझे, two x y divided by x plus y. सब आप याद रखो सब लोग, अभी आपको इतना याद होना चाहिए कि जब कभी भी आपको दो नंबर दिए गए हैं, मान लो नंबर एक्स एंड वाई है, अगर आपको उन दोनों नंबर का निकालना हुआ arithmetic mean that is a, so आप क्या बोलोगे मेरे बच्चों, yes it is x plus y divide by two. Second वाले केस मतलब ज्योमेट्रिक मीन के केस में अगर एक्स जी वाई ए पी में है तो जी क्या होगा आपका, मीन होगा। कौन सा मीन होगा, जी हां ज्योमेट्रिक मीन होगा। और अगर आपको उस ज्योमेट्रिक मीन की वैल्यू निकालनी है तो क्या बोलोगे, yes g is equal to square root of x y. और हार्मोनिक मीन में if x h y are in HP, so h is equal to 2xy divided by x plus y. So ये हो गया हमारा बच्चों arithmetic mean, geometric mean and harmonic mean का फॉर्मूला। अब इनके बीच में कुछ रिलेशन दे देते हैं। So relation between arithmetic mean comma geometric mean comma harmonic mean, right. So क्या हो जाएगा, मान लो बच्चों हमारे पास ये जो एएम है, सो भाई बड़ा बड़ा एएम लिखने से अच्छा है उसको दिखा देता हूं मैं, एक मिनट थोड़ा सा कटपिट हो गया, राइट। सो ये जो एएम है मेरे बच्चों उसको दिखाता हूं ए से। मान लिया कि मेरा अरिथमेटिक मीन ए है, थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेता हूं, हाँ, एंड ज्योमेट्रिक मीन को दिखाता हूं जी से और हार्मोनिक मीन को दिखाता हूं एच से। अगर आपसे किसी ने पूछा इनके बीच का रिलेशन क्या होता है, तो फर्स्ट रिलेशन होता है बच्चों कि G square is equal to A into H. Yes बोलो फटाफट, जी स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, ए इंटू एच, मतलब जी स्क्वायर आपका ज्योमेट्रिक मीन का स्क्वायर बोलो क्या हो जाएगा, arithmetic mean into harmonic mean. और अगर सेकेंड केस की बात करेंगे बच्चे, याद रखना जो हमारे ए की वैल्यू होती है it is always greater than और equal to G and which is always greater than equal to H. मतलब इस अरिथमेटिक मीन, ज्योमेट्रिक मीन और हार्मोनिक मीन में किसी ने पूछा भाई सबसे छोटी वैल्यू किसकी होती है, सबसे बड़ी वैल्यू किसकी होती है, सबसे बड़ी वैल्यू होती है ए की, मतलब अरिथमेटिक मीन। एंड सबसे छोटी वैल्यू होती है एच की, छोटा सा बच्चा, राइट। सो जो कि कौन है हमारा, एच है, हार्मोनिक मीन। सो गाइस ये तरीके से हमने आपको सिखा दिया कि ये अरिथमेटिक मीन क्या होता है, ज्योमेट्रिक मीन, हार्मोनिक मीन, उनके बीच का रिलेशन। अब जो बाकी के क्वेश्चन है इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर है। चलो अब मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड के पास। सो, पहले रीड करते हैं क्या क्या दिया हुआ है हमें। Find arithmetic mean of two positive numbers. Okay, दो पॉजिटिव नंबर दिए गए हैं, whose GM and HM are. So given that मुझे क्या दिया बच्चों, जीएम। सो मान लो जीएम को दिखाते हैं जी से। Okay, so GM that is equal to G that is equal to 4, क्योंकि यहां पे जीएम मतलब ज्योमेट्रिक मीन, राइट। सेकेंड क्या आपका HM that is equal to H that is equal to 16/5। तो याद रखना my dear students, जब कभी भी ये लोग एम, जीएम और एचएम में कोई भी दो वैल्यू देंगे, सो आंखें बंद करके दिमाग लगाना कि हमारे पास एक ही फॉर्मूला यूज करना है। बोलो कौन सा formula? Yes, G square equal to A H का फॉर्मूला। तो आप बोलोगे सिंस भैया जी स्क्वायर की वैल्यू होती है ए इंटू एच। बोलो जी की वैल्यू है क्या? जी हाँ 4 है। ए की वैल्यू भाई निकालनी है, उसने बोला ना find arithmetic mean. So arithmetic mean that is A that is equal to question mark, मतलब वही निकालना है मुझे। सो ए निकालना है हमें, एच, एच की वैल्यू क्या है यहाँ पे? एच दिया है 16/5। अब हम क्या करेंगे, 16/5 को भेज दो लेफ्ट हैंड साइड में, तो ऊपर का बंदा नीचे, नीचे का बंदा ऊपर। So 4 into 5 divide by 16 that is equal to A. 4 one जा 4, 4 4 जा 16। सो फाइनली हमें ए की वैल्यू क्या मिल गई, 5 डिवाइडेड बाय 4। देखा कितना आसान था, लेकिन आप लिखोगे आंसर, ऐसा आंसर अलग से लिख दो, ठीक है। क्या लिखोगे आंसर में कि भैया अरिथमेटिक मीन मतलब ए एम की वैल्यू क्या मुझे मिली? जी हाँ, ए एम की वैल्यू मुझे मिली हुई है 5 divided by 4। Confirm, very good. So हमने यहां पे ए एम की वैल्यू निकाल ली, कंफर्म। चलो अब आते हैं अगले क्वेश्चन के पास। सो क्वेश्चन हमारा क्या है निकला, सब लोग देखते हैं हम लोग फटाफट क्या आता है। आ, लेकिन इसमें थोड़ा सा अगर आप ध्यान से देखोगे, ये थोड़ा सा ध्यान दो सब लोग, यहां पे जो मैंने जी की वैल्यू पुट किया, आप लोग ध्यान नहीं दिए, राइट। यहां पे जो मैंने जी की वैल्यू पुट किया बच्चों, ये जी की वैल्यू है, यहाँ पे जी स्क्वायर है, तो वो कौन करेगा, राइट। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कई लोग ऐसा जी की वैल्यू पुट करते हैं और गलती करते हैं। सो जानबूझ के मैंने ये सारी चीजें की हैं, लेकिन आप समझ गए कि कैसे हो, राइट। सो 4 का square is 16, that is A into 16 upon 5। Now अगर मुझे ए निकालना है तो बोलो वही चीज 16 अपॉन 5 को भेज दो लेफ्ट हैंड साइड में, तो बोलो क्या हो जाएगा, 5 अपॉन 16, 16 16 गेट कैंसल्ड। सो ए की वैल्यू क्या आएगी बच्चों, 5। सो हमारा जो आंसर होगा बोलो क्या कि अरिथमेटिक मीन की वैल्यू क्या मिल रही है, 5। कंफर्म। थर्ड क्वेश्चन एकदम आसान, कैलकुलेशन मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए, जैसे मैं थोड़ी बहुत कर देता हूं, आपको ध्यान देना है। ओके चलो, क्योंकि मेरा मेन जो कंसंट्रेशन होता है वो आपके समझाने के ऊपर होता है। So calculation part you have to take care, आपको ध्यान देना पड़ेगा। अगर कहीं भी कुछ मिस्टेक होती है just let me know comment box में। ओके चलो, so find H M of two positive number. तो एच एम बोल दिया हमें, मतलब एच क्या दिया है, ए एम।
मतलब ए क्या दिया बच्चों, 15/2। देन हमें दे दिया GM, geometric progression, oh, sorry geometric mean, जिसको हम दिखाते हैं सिंगल जी से, और उसकी वैल्यू है 6। चलो स्टार्ट करते हैं। सिंस जी स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है my dear students? Yes, it is A into H. So G की वैल्यू है 6, तो क्या हो जाएगा, फिर से गलती नहीं, 6 का स्क्वायर, ए हमें दिया गया है 15/2, एच दिया क्या, चेक करो एच, एच तो निकालना है हमें। 6 का square 36, 15/2 is equal, sorry is equal to लिख रहा हूं यहाँ पे, अब यहाँ पे आ जाएगा मल्टीप्लीकेशन बच्चों, सही है। अब ये 15/2 भेज दो लेफ्ट हैंड साइड में, तो क्या होगा, ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर। So therefore 36 into 2 divided by 15 that is equal to h। चलो ये जाएगा 3 से, 3 1 जा 3, 3 2 जा 6, 3 5 जा 15, ओके, 12 2 जा 24 divide by 5 that is equal to h। So बच्चों h की वैल्यू क्या आएगी? जी हाँ, 24 डिवाइड बाय 5। सो ये हो गया हमारा आंसर। तो लास्ट में आपको आंसर कैसे लिखना है आप सभी को पता है। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, ज्यादा दिमाग नहीं लगाते हैं और फटाफट सॉल्व करते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, अगेन एग्जामिनेशन का फेवरेट क्वेश्चन है। बोलो क्या बोला है, find GM of two positive numbers whose AM and HM are 75 48। तो यहां पे मुझे क्या दिया है, AM that is A, कितना दिया है 75, एचएम मतलब H that is 48। फिर निकालना है GM that is D G। तो बच्चों सेम फॉर्मूला मैंने बताया ना कि तीन वैल्यू में से कोई भी दो वैल्यू देगा और अपने को सोचना है कि इसमें से कौन सा निकालना है, क्योंकि क्वेश्चन में पूछेगा ना भाई क्या निकालना है, तो उसके हिसाब से आप दिमाग लगा के सॉल्व करो। तो बोलो क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे, G square is equal to A into H. So बोलो जी स्क्वायर इक्वल टू ए की वैल्यू क्या है 75, एच की वैल्यू क्या है 48। अभी कैसे करें इसको देखते हैं। जी स्क्वायर, अच्छा टेकिंग स्क्वायर रूट कर लेते हैं। सो बोलो क्या हो जाएगा, जी इज इक्वल टू बच्चों स्क्वायर रूट ऑफ 75 इंटू 48, दोनों पॉजिटिव हैं तो हम आंसर प्लस में ही लेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो याद रखना बच्चों, बताया था ना आपका ए और बी दोनों प्लस, सॉरी जो हमारे पास जो वैल्यू दी गई होती है वो प्लस में भी हो सकती है माइनस में भी हो सकती है, बताया था मैंने जी के कॉन्सेप्ट में, प्लस है तो आप ओवरऑल प्लस लो, अदरवाइज माइनस, ठीक है, चलेगा। मतलब अगर ए और बी प्लस है तो ओवरऑल आपका आंसर प्लस आने वाला है। सो बोलो क्या हो जाएगा, सिंपली सिंप्लीफाई करते हैं, 75 को आप लिख सकते हो 25 इंटू 3, ओके, 48 को क्या लिखूं मैं, 16 इंटू 3, क्योंकि हमको स्क्वायर रूट निकालना है ना मेरे बच्चों। सो बोलो क्या हो जाएगा, जी की वैल्यू 25, तो 25 का स्क्वायर रूट 5, ये 3 और ये 3 का स्क्वायर रूट 3 और 16 का स्क्वायर रूट 4। देखा आपने कितना आसान बना दिया हमने। सो यहां पे जी की वैल्यू हो जाएगी 5 4 जा 20 एंड 23 जा 60। सो ये हमारा आ गया geometric mean that is 60। सो आप आंसर में क्या लिखोगे, जी हाँ GM that is geometric mean is equal to 60। So ये तीन क्वेश्चन थे जो कि पूरा एएम, जीएम और एचएम के ऊपर थे। मैंने तीनों क्वेश्चन जानबूझ करा दिया सो that क्या कोई प्रॉब्लम ना हो भैया, कोई दिक्कत ना हो।
चलते हैं चार पांच क्वेश्चन और बाकी हमारे पास, इसको आज मैं फिनिश करूंगा इस एक्सरसाइज को कैसे भी करके, और उसके बाद हम देखेंगे last exercise of this chapter that बच्चों सीरीज। ओके, सो इस वीक में ये चैप्टर खत्म हो जाएगा, फिर हम लोग कोई दूसरा चैप्टर स्टार्ट करेंगे। मैथ्स वन का सोल्यूशन, इंसर्ट टू नंबर्स। अरे ये क्या दे दिया, चलो रीड कर लेते हैं। Insert two numbers between one upon seven and one upon thirteen, मतलब वन अपॉन सेवन एक नंबर है और वन अपॉन थर्टीन आपका दूसरा नंबर है, so that the resulting sequence is a HP. ठीक है, कोई बात नहीं, आप सबको पता है कि भाई क्वेश्चन कुछ भी देगा, क्वेश्चन कुछ भी देगा, आ, लेकिन हमेशा रखना अगर एचपी में पूछा है मतलब Harmonic Progression, हमेशा आपको एपी के साथ में काम करना है। तो लिखते हैं let two numbers be H one and H one मत लिखो, एक्चुअली एच वन नहीं रहेगा क्योंकि हमें एचपी में चाहिए ना। Let the two numbers be one upon H one. Please बच्चा जब कभी भी Harmonic Progression में पूछेगा one upon H one, one upon H two लो। So therefore let two, uh, let two numbers be one upon H one and one upon H two. So मतलब वन अपॉन सेवन और वन अपॉन थर्टीन के बीच में दो नंबर इंसर्ट करने हैं, सो that ये पूरा सीक्वेंस क्या हो जाए एचपी हो। चलो मान लिया दो नंबर है one upon H one, one upon H two. अब देखते हैं इस एच वन एच टू की वैल्यू क्या है। So therefore one upon seven comma one upon H one comma one upon H two comma one upon thirteen, क्योंकि आपके पास already first element second element दिया था, उसके बीच में हमें दो एलिमेंट रखने थे। सो जैसे ही रखा बोलो क्या होना चाहिए वो आपका एचपी में। सो आर इन एचपी, ये लोग एचपी में है बच्चों, ये लोग बोलो क्या है आपके एचपी में। अगर ये एचपी में है तो आप सबको पता है कि इसका जो रेसिप्रोकल होगा वो एपी में होगा, क्योंकि एचपी के लिए कोई फॉर्मूला नहीं है, हमेशा जो भी करोगे आप एपी के साथ करोगे। Okay perfect. So therefore seven, क्योंकि वन अपॉन सेवन का reciprocal yes seven, one upon H one का reciprocal H one, one upon H two का reciprocal H two, and one upon thirteen का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा थर्टीन, आर इन एपी। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था, आई होप कि आपको समझ गया होगा। Okay, so one upon H one, one upon H two, हमने दो नंबर ले लिए, तो आपका सीक्वेंस क्या हो गया आपका one upon seven, one upon thirteen के बीच में, that is one upon H one, one upon H two. Clear students? Perfect. Now if these sequence are in HP, so we can say that its reciprocal would be in AP. So उसका रेसिप्रोकल एपी में होगा, कैसे होगा? वन अपॉन सेवन का reciprocal seven, one upon H one का reciprocal H one, one upon H two का reciprocal H two, and last but not least क्या बच्चों वन अपॉन थर्टीन का रेसिप्रोकल इज थर्टीन। सो ये क्या होगा एपी में। अब आप सबको पता है एक चीज कि अगर ये एपी में है सो ये आपका फर्स्ट टर्म मतलब टी वन, ये सेकेंड टर्म मतलब टी टू, ये थर्ड टर्म मतलब टी थ्री और ये फोर्थ टर्म मतलब क्या आपका टी फोर। परफेक्ट, ये आपके टर्म्स हैं। सो उस हिसाब से आपके ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, seven, right, and T four बच्चों टी फोर की वैल्यू क्या हो जाएगी, थर्टीन। समझे कि नहीं आप लोग? First term, second term, third term, fourth term. So your first term is seven, second term, third term, H one H two and T four आपका क्या हो जाएगा, थर्टीन। ठीक है, सो ए दे दिया। चलो अब हम टी फोर का यूज करते हैं, कुछ करने की कोशिश करते हैं। सो टी फोर मतलब टी एन का फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा, टी फोर को सॉल्व करना है तो टी एन का फॉर्मूला। तो सिंस बोलो एक चीज और, अगर आपको पता होगा, ज्यादा दिमाग भी नहीं लगाते हम लोग, निकाल लेते चलो टी फोर की वैल्यू। तो टी फोर की वैल्यू क्या हो जाएगी, ए प्लस फॉर्मूला, पहले टी एन लिखते हैं फिर हम लोग टी फोर यूज करते हैं। ठीक है बच्चों, चलो सो टी फोर मतलब A plus N minus one into D. So T four का फॉर्मूला क्या होता है, that is T N का formula, A plus N minus one into D. अगर मुझे टी फोर को यूज करना है तो एन के प्लेस पे फोर पुट करना पड़ेगा। तो टी फोर क्या हो जाएगा, A plus four minus one into D. देखो कौन कौन सी वैल्यू दी गई है। अच्छा टी फोर, टी फोर कितना, थर्टीन, तो लिख दो थर्टीन। ए दिया है क्या, सेवन, फोर माइनस वन क्या होता है थ्री, तो थ्री डी। तो फटाफट सिंप्लीफाई करो, thirteen minus seven is equal to three D. So thirteen minus seven बोलो क्या होता है आपका, six. Clear, what is thirteen minus seven, six is equal to three D. तो जब आप सिंप्लीफाई करोगे, देखो मैं यहां पे कह रहा हूं बच्चों, देयरफॉर यहां पे जो हमारा डी होगा वो होगा six divide by three. So D की वैल्यू क्या हो जाएगी, थ्री टू जा सिक्स, मतलब मेरा डी मुझे क्या मिल गया बच्चों, yes it is equal to two. अगर आपके पास ए और डी आ चुका है, राइट, अगर आपके पास ए और डी आ चुका है, अब आपको निकालना है H one. So H one क्या होता है आपका, यहाँ पे टी टू का रोल प्ले कर रहा है, और फॉर्मूले के हिसाब से ये फॉर्मूला जब आप यूज करोगे, जब आप एन के प्लेस पे टू रखोगे, तो एन के प्लेस पे टू रखो तो बोलो क्या हो जाएगा, A plus two minus one into D. So A plus two minus one into D. So H one की value is equal to T two, that is A. बच्चों ए की वैल्यू क्या है, seven, two minus one is one. D की वैल्यू क्या है, टू। डी की वैल्यू क्या मिली मुझे, टू। सो एच वन क्या हो जाएगा, that is your T two कितना, seven seven plus two, sorry one two two, seven plus two nine. So H one क्या हो गया आपका, नाइन। अब निकालते हैं एच टू। सो बोलो यहाँ पे एच टू किसका रोल प्ले कर रहे हो, टी थ्री का, राइट। तो टी थ्री लिख दिया हमने, और टी थ्री क्या हो जाएगा, A plus N minus one, that is three minus one. Formula मैं यूज कर रहा हूं, कोई दिमाग नहीं एक्स्ट्रा लगा रहा हूं। So therefore H two is equal to A की वैल्यू क्या है बच्चों, seven, three minus one that is two D. Okay, अरे डी की वैल्यू पुट करो ना यार, क्या एक्स्ट्रा लाइफ में जा रहे हो, ठीक है। सो डी बच्चों, डी की वैल्यू क्या दिया मुझे, डी की वैल्यू दिया है टू दिया है। चलो So H2 equal to 2 to the 4, 4 plus 7 is 11. That means हमारे पास आ गया H1 and H2. Therefore हमको जो रिक्वायर्ड नंबर था 1 upon H1, 1 upon, क्योंकि H1 H2 मिल गया मतलब 1 upon H1 मिल गया। Therefore required numbers are 1 upon H1 जो कि 9 है and 1 upon H2 जो कि है आपका 11। थोड़ा मैं बीच में आ रहा, साइड में आता, हाँ देखो दिख रहा है ना, हाँ बराबर। सो ये हो गया बच्चों मेरा आंसर। तो इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। चलो अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। अरे यार ये भी वही क्वेश्चन है लगभग सेम ही, अरे तो जीपी वाला कोई दिक्कत नहीं। Insert two numbers between 1 and minus 27, okay, so that the resulting sequence is a GP. GP क्या है, कोई दिक्कत नहीं। So let two numbers be G1 and G2. So therefore sequence 1 comma G1 comma <laughs> G1, अच्छे से लिखे G1, हाँ, comma G2 comma minus 27 are in GP. बच्चों अगर ये जीपी में है मतलब ये किसका रोल प्ले करेगा, T1 का। भैया ये T2 T3 देख सेम तरीके से करने हैं जैसे हमने किया था। ये T4, तो उसके हिसाब से फटाफट लिख दो बच्चों A। तो मैं फास्ट करूंगा, A की वैल्यू क्या होगी 1 एंड यहाँ पे T4 क्या हो जाएगा आपका माइनस ट्वेंटी सेवन। अब हम Tn का फॉर्मूला लिखते हैं। Tn का फॉर्मूला क्या था बच्चों, A into R raise to N minus one. So T four use करने के लिए एन के प्लेस पे 4 पुट करो तो क्या आएगा T4 और ए तो हमारा 1 है, आर हमारे पास नहीं है, एन के प्लेस पे 4 माइनस 1। कंफ्यूज होने कोई दिक्कत नहीं, कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि हमने ए के प्लेस पे 1 पुट किया, आर तो निकालना है ही नहीं हमारे पास, तो आर ऐसी कॉपी किया, और T4 निकाल रहे हैं तो एन के प्लेस पे 4, इसलिए 4 माइनस 1। T4 की वैल्यू दी है minus twenty seven, one into anything is anything, so R raise to क्या आएगा आपका 3। ठीक है, अब हम सिंप्लीफाई और करते हैं नीचे चल करके, तो बोलो क्या आएगा आपका, इस माइनस ट्वेंटी सेवन की बात करेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, माइनस थ्री का क्यूब कर देंगे बराबर, या आप स्क्वायर क्यूब रूट ले लो, माइनस ट्वेंटी, चलो क्यूब रूट लेते हैं, और क्या इतना सोचते नहीं है। Taking cube root, taking cube root, so minus twenty seven का क्यूब रूट माइनस थ्री और आर क्यूब का होता है आर। देखो R is equal to minus three. देखो maths is all about fun, जितना इंजॉय करोगे उतना मजा आएगा, जितना सीरियस लोगे बस सीरियस जाओगे। सीरियस होना है क्या नहीं, अपने को एंजॉय करना है मैथ्स में यार। तो आर की वैल्यू आ गई ना भैया, तुम्हारे पास ए है आर है, दिल खोल करके जो टर्म निकालना है निकाल लो। तो मुझे यहाँ पे क्या निकालना है रूल के हिसाब से जी वन, तो जी वन मतलब टी टू, टी टू मतलब A into R raise to two minus one. याद है ना फॉर्मूला क्या था टी एन का, A into R raise to N minus one. So N के प्लेस पे होगा टू, तो two minus one. So G one is equal to A, A के प्लेस पे one, R minus three, two minus one क्या होता है, वन होता है ना बच्चों। यस, तो जी वन की वैल्यू क्या आएगी, माइनस थ्री।
ओके परफेक्ट। फिर निकालते हैं G two, that is T three. T three क्या होता है बच्चों? A into R S two three minus one, याद है ना। टी एन क्या होता है? A into R S two N minus one. तो टी थ्री के लिए A into R S two three minus one. So G two क्या हो जाएगा? A that is one, R minus three, three minus one two. So minus three का स्क्वायर होता है प्लस नाइन। देखो गलती मत करना, दिल गलती कर बैठा ऐसा गाना नहीं करना है, क्योंकि हमें यहाँ पे गलती नहीं करनी, मार्क्स जाएँगे यार, उसको तो व्यू मिल रहे हैं, यहाँ पे मार्क्स जा रहे हैं, गलती नहीं करना। उसके दिल गलती करने से उसके पास व्यू मिलने वाला है, अपने को व्यू नहीं मिलेगा, लाफा मिलेगा, मार्क्स कम हो जाएँगे, तो वो गलती नहीं करनी है बच्चों, ठीक है। चलो G two is equal to minus three का square plus nine into one is nine. So now we are having the value of G two and G one, so we can say that की रिक्वायर्ड नंबर्स, बच्चों जैसे लिख रहा हूं जैसे सिखा रहा हूं वैसे ही लिखो, लिख के देता हूं आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। Required numbers are minus three and nine, and ये हो गया आपका आंसर। चलो क्वेश्चन नंबर सेवन हमने कंप्लीट कर दिया। अब दो क्वेश्चन एक्सरसाइज के और पड़े हुए हैं, अरे ले ले क्या दे दिया, देखते हैं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि मैथ्स में मजा आता है मुझे और आपको भी मजा आ रहा है क्योंकि आप मेरे साथ पढ़ाई कर रहे हो। और हाँ मैं तो बोलना भूल ही गया, क्यों भाई सब्सक्राइब करना भूल गए क्या आप लोग? नहीं ना, तो फटाफट वो याद है ना सिद्धू के नवजोत सिंह सिद्धू कैसे बोलते ठोको ताली, तो यहाँ पे क्या करोगे फटाफट ठोको सब्सक्राइबर बटन को, और इतना बार ठोकोगे यार, बोलते हैं ना कि टेन थाउजेंड वन लाख फटाफट हो जाए, राइट। एंड जितने ज्यादा सब्सक्राइबर होंगे मेरी फैमिली उतनी बढ़ेगी, और जितनी ज्यादा फैमिली बढ़ेगी उतना मेरा घर बढ़ेगा। घर मतलब कैसा? फैमिली का घर बेटा, क्योंकि अभी तक तो आपको पता है कि मैं सर के स्टूडियो में वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और मैं चाहता हूँ कि मैं खुद का स्टूडियो बनाऊं और खुद के स्टूडियो में वीडियो रिकॉर्ड करूँ। कब होगा? यस, आप लोग के सपोर्ट से होगा, ठीक है। और आपके अच्छे मार्क्स कैसे आएँगे? यस बच्चों, मेरे सपोर्ट से। तो हम दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करें। मैं चाहता हूं कि देखो, मैं, मैं ये चीज ज्यादा आपको आ, सोचो मत, मैं चाहता हूं कि आपका मार्क्स अबो नाइंटी आए, बात वहीं पे खत्म हो जाती है। अब कुछ मत सोचो, नाइंटी लाना है, बस जुड़े रहो और प्रैक्टिस करते रहो। क्लियर? परफेक्ट। तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं हम लोग, थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन होगा ये। क्वेश्चन क्या बोला है? Find two numbers whose A M, G M and H M, ठीक है बच्चों। Okay, find two numbers whose A M exceeds their G M by one by two and their H M by twenty five by sixteen, twenty by twenty six. कोई बात नहीं है, हमें वो दो नंबर निकालने हैं बच्चों, तो लिखते हैं हम लोग let two numbers be X and Y. हमें दो नंबर क्या दे दिया? एक्स एंड वाई दे दिया। अब बच्चों यहाँ पे, यहाँ पे ए एम, जी एम और एच एम के बीच में कुछ न कुछ तो दिया गया है, तो हम लोग क्या निकाल लेते हैं? A M. So therefore A M, अगर आपको याद होगा बच्चों, ए एम क्या था हमारा, याद है ना, X plus Y divide by two. G M क्या था आपका, square root of X Y, and H M क्या था बच्चों आपका, याद रखो सब लोग, two times of X Y divide by X plus Y. आपने सब निकाल दिया, ठीक है। चलो फ्रॉम फर्स्ट Condition, from first condition, पहला कंडीशन क्या बोलता है कि find two numbers whose AM, AM मतलब लिख दो, from first condition AM exceeds their GM by two, by one by two. तो एएम जो हो रहा है बच्चों, इसका मीनिंग समझो, एएम एक्सीड्स, एक्सीड्स का मतलब है बढ़ना, वो किससे बढ़ रहा है? जीएम से। कितना बढ़ रहा है? वन बाई टू, मतलब जीएम की वैल्यू जो भी होगी उससे वन बाई टू ज्यादा है। कौन? आपका एएम। तो AM is one by two ज्यादा है जीएम से, तो आप क्या लिखोगे? AM plus GM is equal to one by two, right. अब हम एएम को लिख देते हैं ए, लिखते हैं G, that is what one by two. So क्या हो जाएगा आपका A minus G is equal to one by two. So this is my equation number one. Okay, next, and their HM by twenty five by twenty six. Okay, from second condition, ये जो आपका सेकंड कंडीशन क्या बोला है कि आपका एएम ही, देखो साफ साफ बोला है AM exceeds their GM by one by two, मतलब आपका एएम जीएम से वन बाई टू ज्यादा है, साथ ही साथ एचएम से twenty five by twenty six ज्यादा है। कौन? एएम, हाँ एएम ही बच्चों, एएम दोनों से बड़ा है, समझे कि नहीं? So A is equal to H plus, बोलो क्या, twenty five by twenty six. समझ गए आप लोग? यस। तो आपका ए जी से हाफ ज्यादा है और आपका ए एच से twenty five by twenty six ज्यादा है। So A is equal to H plus twenty five by twenty six. So बोलो यहाँ पे क्या हो जाएगा, A minus H equal to twenty five by twenty six. So हमारे पास ये हो गया सेकेंड इक्वेशन। नाउ अब यहाँ पे सोचना और समझना है, ठीक है बच्चों, देखो कैसे। अब हम यहाँ पे ऐसा क्या काम करें कि कुछ अच्छा हो जाए, तो हम लोग लेते हैं इक्वेशन नंबर वन, इक्वेशन वन भी ले सकते हैं, इक्वेशन टू भी ले सकते हैं, चलो इक्वेशन वन लेते हैं, ठीक है। चलो बच्चों, सो फ्रॉम इक्वेशन वन, बोलो यहाँ पे ए माइनस जी दिया है हम लोग को one by two, A minus G दिया है वन बाई टू। इस पूरे इक्वेशन में हम लोग क्या करते हैं, आ, क्या बोलते हैं उसको हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। सो ए माइनस जी में अगर हमने ए से मल्टीप्लाई किया तो क्या हो जाएगा, A square minus G A. नहीं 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 रुको रुको, वन को थोड़ा सा मैं सोच रहा हूँ ए स्क्वायर आएगा ना, मतलब कुछ फॉर्मूला जो मैं क्या सोचा बच्चों ना कि जो G square equal to A H का फॉर्मूला वो यूज करने के लिए अगर इसमें मैं ए का मल्टीप्लाई करूंगा तो ए स्क्वायर आएगा माइनस जी ए। नहीं कोई मतलब नहीं है, मत लो मत लो, देखो सब कुछ मैं आपको जानबूझ के आर एन डी कर रहा हूं सो that कि आपको मालूम पड़े क्या हो रहा है। हम लोग वन मत लो, टू ले लो, राइट। मुझे ऐसा लगा कि हम लोग वन या टू में से कोई भी ले सकते हैं, बट हाँ करने को करेंगे बहुत ज्यादा थोड़ा सा हो जाएगा लेंदी, बट कुछ एक ऐसा इक्वेशन लो जिसमें मजा आ जाए। तो इक्वेशन टू लेते हैं, तो टू का हमारा क्या यहाँ पे A minus H is equal to twenty five by twenty six. बच्चों याद रखना इसके अंदर मैं ऐसा कुछ करने वाला हूं कि कुछ फॉर्मूला यूज करूं और काम हो जाए, तो हम लोग इसके अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। So multiplying both sides, Multiplying both sides by a. अब बोलोगे सर आपने ए से ही क्यों मल्टीप्लाई किया, क्योंकि बच्चों जब मैं ए से मल्टीप्लाई करूंगा एच के पास में ए आएगा, that is A H, और सबको पता है कि जब आपका ए एच आएगा तो ए एच के प्लेस पे आप क्या लिखते हो, जी स्क्वायर, समझे। सो बोलो क्या हो जाएगा, a square minus a h is equal to, ध्यान देना लेफ्ट हैंड साइड में क्या तो राइट हैंड साइड में करना बनता है। बताओ मुझे, आपके घर पे अगर आपके दो भाई बहन हैं तो आपके पप्पा अगर आपके लिए चॉकलेट लाते तो क्या करते हैं, आपके लिए लाते हैं क्या? नहीं, दोनों के लाते हैं ना, क्योंकि अगर पहले वाले के लिए लाया तो दूसरे वाले को भी लाना पड़ेगा, नहीं तो क्या होगा दोनों आपस में मार, मस्ती कर लेंगे, मारपीट कर लेंगे उस चॉकलेट के लिए। तो पापा ऐसा नहीं चाहते, तो यहां पे भी ऐसे ही करना है। अगर लेफ्ट हैंड साइड के साथ मल्टीप्लाई किया तो उसका जो दूसरा बेटा है राइट हैंड साइड, उसके साथ भी भैया मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। So 25 by 26 into a. So now this is a square minus A H को लिख सकता हूं बच्चों जी स्क्वायर। अब तो मजा आएगा ना बेडू। यस, रीजन दे दो भैया कि जी स्क्वायर क्या होता है, ए एच। चलो मूव करते हैं अगले अगले स्टेप पे, एक्सरसाइज बोल रहा हूं, हाँ, चलो यहां से। सो ये जो a square minus g square है, इसको हम बोल सकते हैं a plus g a minus g, याद है ना। A square minus b square formula क्या होता है, a plus b a minus b, वैसे a square minus g square का क्या हो जाएगा आपका a plus g into a minus g is equal to 25 by 26 into a. So बच्चों यहां पे देखते हैं a plus g a minus g में किसी की वैल्यू है क्या? अरे वाह, इक्वेशन 1 देखो, ए माइनस जी कितना है बच्चों, 1 बाई टू। तो ए माइनस जी क्या आने वाला है, 1 by two, a plus g copy कर दो, that is equal to 25 by 26 a. Reason दे दो भैया, फ्रॉम इक्वेशन 1 से हमने वैल्यू लिखी हुई है। अब आप 1 को भेज दो राइट हैंड साइड में, तो क्या हो जाएगा बोलो, ए प्लस जी, नहीं इतना नहीं करते क्योंकि हमारे पास लेंथी क्वेश्चन है, अगर सारे स्टेप दिखाएंगे तो दिक्कत हो जाएगी, बहुत लेंथी हो जाएगा। तो टू वन जा टू, टू थ्री जा, सो ए प्लस जी की वैल्यू क्या हो जाएगी, 25 डिवाइड बाय 13 इंटू ए। अभी इस ए को भेज दो राइट हैंड साइड में, तो क्या मिलेगा, जी की value 25 by 13 a minus a. Now just do cross multiplication. So क्या हो जाएगा मेरे बच्चों, g is equal to 25a minus 13a divided by 13. So finally हमें g की वैल्यू मिल गई, क्या जो भी मिली कोई दिक्कत नहीं, that is 12a divided by 13. अब बच्चों हमारे पास g की वैल्यू आ गई है। अगर g की वैल्यू आ गई है, ओके, तो पहले वाले में g की वैल्यू पुट करते हैं, g की वैल्यू क्या आई है हमारे पास, इसको चाहिए क्वेश्चन नंबर दे दो, कौन सा नंबर ये, वन दिया, टू दिया, इसको देते थ्री, ठीक है। अब इस g की वैल्यू को हम लोग क्वेश्चन नंबर 1 में सब्सटीट्यूट करते हैं। 1 में क्यों करते हैं, वहां पे 1 में ही g है इसके लिए। So a minus g is equal to 1 by 1, that is 1, right. तो सब्सटीट्यूट Value of g in equation 1. तो बच्चों इक्वेशन 1 क्या है यहाँ पे? A minus g is equal to one by two. So a minus g is equal to one by two, जहां पे g की वैल्यू क्या है? Twelve a divide by thirteen, right? Perfect. So cross multiply करेंगे thirteen a minus twelve a divide by thirteen. So now that is one by two. So बोलो क्या हो जाएगा? थोड़ा अभी ऊपर आना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं। Twelve a minus sorry thirteen a minus twelve a क्या होता है? ए डिवाइड बाय थर्टीन। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका? ए डिवाइड बाय थर्टीन, एकदम ऊपर चला गया बच्चों में, that is equal to one by two. So a की वैल्यू देखते हैं क्या आने वाली है हमें फटाफट। So twelve a thirteen a minus twelve a that is a that divide by thirteen, वहां पे दिया वन बाई टू। सो यहां पे हमारे पास जो ए की वैल्यू आएगी वो थर्टीन वहां भेज देंगे तो क्या हो जाएगा? Thirteen divided by two. So हमारे पास ए आ गया। चलो जी निकाल लेते हैं, क्योंकि याद है ना इक्वेशन नंबर थ्री, जी की वैल्यू क्या है? Twelve a divide by thirteen. So from, देखा आपने, from equation three g is equal to twelve divide by thirteen a. So therefore g is equal to twelve divide by thirteen into a की वैल्यू क्या है? Thirteen divide by two, thirteen thirteen cancel, two six twelve. So बोलो जी की वैल्यू क्या मिली मुझे? That is six. चलो एक बार फिर से हम लोग इसको रिवाइज कर लेते हैं पहले, जहां तक जो भी किया। बाकी अभी घबराओ मत, बाकी अभी ए निकाला, जी निकाला, पर हमारा मेन ऑब्जेक्टिव है एक्स और वाई निकालना। सो ए एम जी एम से हाफ बड़ा था, इसलिए M equal to G M plus one by two, तो हमारे पास A minus G one by two आ गया। फिर A minus H that is आपका अरिथमेटिक मीन एच से ट्वेंटी फाइव बाई ट्वेंटी सिक्स बड़ा था, तो A is is A minus H that is equal to twenty five by twenty six. फिर हमने इक्वेशन नंबर टू लिया, A minus H equal to twenty five by twenty six, उसमें मैंने ए से मल्टीप्लाई किया। क्यों ए से मल्टीप्लाई किया? जब मैं ए से मल्टीप्लाई करूंगा तो वहां पे क्या आएगा? A square minus A H. ये जो आपका ए एच होता है वहां पे जी लिखता हूँ, तो हमारा फर्स्ट में मल्टीप्लाई करें कोई मतलब होने वाला नहीं था, इसलिए मैंने फर्स्ट नहीं लिया। तो वहां से मुझे क्या मिल गया? A square minus G square, जिसका मैंने फॉर्मुला अप्लाई कर दिया A plus G A minus G. अब ना हमारे पास ए माइनस जी की वैल्यू क्या थी? One by two, equation number one में वो पुट कर दिया और सिंप्लीफाई करने के बाद ए प्लस जी आ गया, मतलब that is G in terms of A. फिर जी की वैल्यू को हमने फिर से इक्वेशन वन में पुट किया तो पूरा इक्वेशन आपका इन टर्म्स ऑफ ए आ गया। तो मेरे पास ए की वैल्यू क्या मिली? Thirteen upon two. अब इस ए की वैल्यू को हमने वही जी वाले इक्वेशन में पुट किया बच्चों, दैट इज ट्वेल्व अपॉन थर्टीन में, और हमारा आंसर आ गया सिक्स, दैट इज जी। अब आपको पता है, ठीक है, सिंस, अभी ध्यान देना, जी की वैल्यू क्या है? एक्स वाई, तो सिंस ए की वैल्यू क्या थी हमारे पास, ऊपर देखो सब लोग, twelve thirteen upon two, thirteen upon two, और इक्वेशन के हिसाब से अगर आपने ध्यान दिया होगा बच्चों, ए एम मतलब ए की वैल्यू क्या है? X plus Y divide by two. So X plus Y divide by two is equal to thirteen divide by two. So यहाँ पे क्या होगा? टू टू गेट कैंसल्ड। सो यहाँ पे एक्स प्लस वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी? थर्टीन। सो वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी? Thirteen minus X. This is equation number four, ठीक है। ऑल्सो G. बच्चों जी की वैल्यू यहाँ पे क्या है? 6 है, और जी की वैल्यू क्या होती है? Root of x y, that is equal to 6। Squaring both sides, so x y equal to 6 का स्क्वायर दैट इज 36। सो यहाँ पे वाई क्या हो जाएगा आपका? 36 डिवाइड बाय एक्स। इसको देते हैं इक्वेशन नंबर 5 एंड 4 एंड 5 को as a simultaneous equation solve. देखो कितना लेंदी यार। सो फ्रॉम 4 एंड 5, यार सॉरी यहाँ लेंदी क्वेश्चन है। Y माइनस थर्टीन एक्स को हम लोग पुट कर देते हैं एक्चुअली, ठीक है यार, इधर इधर ही एक काम करो ना, इसको ना एक ऐसे करो, इसको यहीं पे रखो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें से किसी की वैल्यू निकालो मत, आप इसको दे दो equation number 5। So from 4 and 5 बोलो x कॉपी किया, y की वैल्यू क्या है? 13 minus x that is equal to, so ध्यान देना इस थर्टीन सिक्स थर्टी सिक्स माइनस में हम लोग वैल्यू पुट कर रहे हैं ना, that is equal to 36। So x को अंदर भेजो, 13x minus x square is equal to 36, सब कुछ भेजो राइट हैंड साइड में। सो माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा plus x square minus thirteen x, और वहां पे ऑलरेडी 36 है, दैट इज इक्वल टू 0। अब find the factor of 36 so that their addition is minus thirteen. अब यहां पे समझने की बात है। सो बोलो क्या होता है? यस, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, मैं डायरेक्टली कर रहा हूं, x minus nine minus four is minus thirteen, तो x minus nine x minus four के पास स्पेस नहीं है इसके लिए। तो बोलो क्या हो जाएगा? एक्स इक्वल टू 9 और x is equal to 4। अब हम लोग क्या करेंगे? When x is equal to 9, फिर यहां पर करते हैं when x is equal to 4। चलो y निकालना है ना, सो y का फॉर्मूला देखो ऊपर दिया ना क्वेश्चन नंबर 4 में, 13 minus x, so y is equal to 13 minus x, so y is equal to 13 minus 9, so y की वैल्यू क्या हो जाएगी? 4। Similarly y is equal to 13 minus x, so y is equal to 13 minus 4, so y की वैल्यू हो जाएगी 9। क्लियर बच्चों? So when x equal to 9, y equal to 4, when x equal to 4, y is equal to 9। So therefore आप क्या लिखोगे? आंसर। देयरफॉर व्हाट बच्चों? Required numbers are 4 and 9। समझ गए सब लोग? यस। सो बच्चों ये रहा हमारा क्वेश्चन, बहुत लेंदी था बट एकदम आसान था। अब जो अगला क्वेश्चन है वो मैं नहीं कराऊंगा क्योंकि सेम क्वेश्चन है। Find two numbers whose AM exceeds GM by 7, मतलब क्या बोलोगे? एएम मतलब ए, जीएम मतलब जी, कितना ज्यादा? 7। So A minus G is equal to 7। फिर एचएम से कितना ज्यादा? 63/5। So A is equal to H plus 63/5। So A minus H is equal to 63/5। Equation 1, equation number 2। अब इस एच वाले में क्या करोगे आप? मल्टीप्लाई करोगे ए से, तो क्या बोलो आपका? A square minus A H is equal to sixty three upon फाइव, बाद में एच के प्लेस पे यस याद रखना जी स्क्वायर, सो मुझे मिलेगा A. Same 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 previous as it is है, खाली नंबर चेंज कर दिया। ओके, सो इसके बाद क्या आ रहेगा मेरे बच्चों आपका होमवर्क। तो यहां पर मैंने आपका अरिथमेटिक ज्योमेट्रिक मीन और हार्मोनिक मीन से रिलेटेड सारा कॉन्सेप्ट फिनिश कर दिया। भले 40, 43, 45 मिनट्स हो गए, कोई दिक्कत नहीं, कॉन्सेप्ट फिनिश करना वो इंपॉर्टेंट पार्ट है। ठीक है बच्चों, तो वीडियो अगर आप यहां तक देख रहे हो मतलब वीडियो आपको बहुत अच्छा पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सीरीज के साथ में, again one of the important topic बोल सकता हूं मैं। सो बच्चों एंड तक सारा वीडियो देखो, मैं आपको लिख के देता हूं कि मैथ्स में आप बेस्ट हो जाओगे। ठीक है, चलो, सो सुपर से ऊपर होना है तो यस VSM Academy को ज्वाइन करना जरूरी है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much my dear students, bye bye.